Holding वाले शेयर अब कैसे बाय करें, ये आज हम इस वीडियो में देखेंगे। सबसे पहले हम समझते हैं कि Holding वाले शेयर का मतलब क्या होता है और इसे कैसे बाय करते हैं। और मैंने एक और वीडियो बनाया है जिसमें दिखाऊंगा कि इनको सेल कैसे करते हैं। इनको सेल करने के लिए एक स्पेशल फीचर लगता है जो मैंने वीडियो में डिस्कस किया। आपको उसका लिंक अगर सेल करना है तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी हम देखते हैं कि बाय कैसे करना है। तो सबसे पहले हम ये हमारे पोर्टफोलियो में जाते हैं और यहाँ हम समझते हैं कि Holding क्या होता है। देखिए, आप ये पोर्टफोलियो में जाएंगे तो यहाँ पे दो सेक्शन होते हैं आपके टॉप में, एक होता है आपका Holding और एक होता है आपका Position। ये Position में आपका जो आज आपने जो ट्रेड लिया है, यानी आज आपने जो भी ट्रेड लिया है, जैसे आप देख सकते हैं कि ये एयू बैंक मैंने आज ख़रीदा है और ये उसका प्राइस है, ये अभी कितना प्रॉफिट लॉस चल रहा है वो, और ये देखिए ये Holding लिखा हुआ है, लेकिन ये अभी Holding में गया नहीं है। तो आज, आज जो मैंने ख़रीदा है वो आपको पोजीशंस में दिखेगा, ठीक है, और जो आज से पहले ख़रीदा है वो आपको यहाँ पे Holding में दिखेगा। जैसे मैं यहाँ Holding में क्लिक करता हूँ तो यहाँ आप ये देख सकते हैं कि जैसे ये मेरे पुराने एयू बैंक के शेयर ख़रीदे हुए हैं, ये मैंने कल ख़रीदे थे, ये टी वन लिख के आता है। तो जहाँ भी आपको ऐसा टी वन लिखा दिखे, ये यानी कि कल ख़रीदे गए थे। तो ये जो गुजर चुका कल है ये उसमें ख़रीदे गए थे और फिर उसके अगले दिन ये जो है नॉर्मल उसमें आते हैं। ये मेरा पी में आ रहा है, आपके इसमें ये पी लिखा हुआ नहीं आएगा। ये पी का मतलब होता है प्लेज। तो आप इन शेयर्स को जो है वो गिरवी रख के आ, इनके अगेंस्ट आप मार्जिन ले सकते हैं, लेकिन ये हमारा टॉपिक नहीं है, उसके बारे में आपको वीडियो चाहिए तो आप मुझे बताना। तो मैं यहाँ इस वीडियो में बात करना चाहता हूँ कि इस तरह से आपको शेयर खरीद के Holding में रखने हैं। Holding में रखने का मतलब क्या होता है वो समझिए। इंडिया में दो C D S L and N S D L, ये जो हैं ये हमारे डिपॉजिटरीज हैं। ये क्या करते हैं, हमारे शेयर हमारे लिए ये संभाल कर रखते हैं। तो जब हम शेयर बाय करते हैं, जैसे मैंने बताया कि आज हमने कुछ शेयर बाय किए, यहाँ पोजीशन पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये आज अभी जो शेयर बाय हुए हैं ये अभी एक्सचेंज और ब्रोकर के बीच में ही है, ठीक है। कल ये शेयर्स जो हैं वो यहाँ से निकल के और वो चले जाएंगे सी डी एस एल में। सी डी एस एल जो है वो डिपॉजिटरी, आप ऐसा समझ लीजिए कि, कि जब आप एक डीमैट अकाउंट खोलते हैं तो वो सी डी एस एल में खोल रहे हैं ज़ीरोधा का, तो वो आपके डीमैट अकाउंट में जो है वो चले जाएंगे जो कि है सी डी एस एल के पास, समझे। और वहाँ जाके आप एक तरह से आप इसको अपना लॉकर समझ सकते हैं, जैसे बैंक में आपका लॉकर होता है, वहाँ जाके ये जमा हो जाएंगे और जब वो वहाँ जमा हो जाएंगे तो आपको यहाँ पे Holding में दिखेंगे। अब इसका फ़ायदा क्या है, Holding में आप शेयर को चाहे एक दिन आप स्टोर करके रखें, एक महीना आप स्टोर करके रखें, दस साल आप स्टोर करके रखें, जितना भी रखें कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक बार आपने ख़रीद लिया तो कितने भी समय आप उसे होल्ड करके रख सकते हैं, वो यहाँ पे आपको आपकी Holding में इस तरह से आपको जो है वो दिखता रहेगा, ठीक है। अब ये बाय कैसे करते हैं, तो बाय करने के लिए सबसे पहले हमको ये वॉच लिस्ट वाले सेक्शन में आना है। ये मेरे यहाँ पे ये बहुत सारे आपको शेयर्स जो हैं वो दिखाई दे रहे हैं। अगर कोई भी शेयर आपको बाय करना है जो यहाँ नहीं दिख रहा हो तो आपको ये सर्च में उसे सर्च करना है। जैसे मान लीजिए मुझे अभी पेटीएम बाय करना है, ठीक है, तो मैं यहाँ पे ऐसे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ पेटीएम, ठीक है। अब देखिए आपको ये पेटीएम दिखाई दे रहा है, ये दो एंट्री आ रही है लेकिन दोनों में फ़र्क है। यहाँ पे ये एनएसई बोल रहा है, ये बीएसई बोल रहा है। एनएसई हमारा एक एक्सचेंज है जिसका मतलब है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। बीएसई हमारा दूसरा एक्सचेंज है जिसका फुल फॉर्म है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। दोनों में से आप किसी में भी ट्रेड कर सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं है। इसको आप ऐड करने के लिए या तो यहाँ पे या यहाँ पे किसी भी एक पे क्लिक करके आप इसे ऐड कर सकते हैं। तो देखिए ये मैंने क्लिक कर दिया और अभी ये देखिए यहाँ पे ये टिक दिखा रहा है। अब हम यहाँ से वापस जाते हैं तो आप देखेंगे कि ये आपकी लिस्ट में सबसे नीचे जो है वो ऐड हो जाएगा। तो मैं नीचे जाता हूँ और यहाँ आप देखेंगे कि ये पेटीएम जो है वो ऐड हो गया है। ये इसमें दिखा रहा है कि ये एनएसई वाला आपने ऐड किया है। ये अगर आपको नहीं दिखे तो कोई बात नहीं, इसका मतलब है कि मेरे पास अभी एग्जिस्टिंग 1120 शेयर है पेटीएम के, ठीक है। और ये दिखा रहा है कि आज पेटीएम का क्या भाव चल रहा है। तो अभी तीन सौ पच्चीस रुपये पाँच पैसे भाव चल रहा है, जो कि कल के प्राइस से सत्रह रुपये दस पैसे नीचे गिर चुका है, लगभग पाँच परसेंट नीचे, ठीक है। तो अब अगर मुझे ये बाय करना है तो मैं इस एरिया में मैं कहीं भी एक बार में क्लिक करूँगा इस तरह से, और ये बाय वाला जो बटन है इस पे मैं क्लिक करूँगा, ठीक है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है वो है कि आपको Holding में चाहिए तो क्या चीज़ें आपको करनी है, ठीक है। तो पहली बात तो ये ऊपर आपके सामने यहाँ पे ये चार सेक्शन है, इसमें आपको रेगुलर वाला सेक्शन ही सेलेक्ट करना है। ये पहली चीज़ आपको जो ध्यान रखनी है, ठीक है। एक्सचेंज जैसे मैंने आपको बताया, आप चाहें तो एनएसई, आप चाहें तो बीएसई, जिसमें भी प्राइस कम मिल रहा हो आप इस तरह से बीएसई सेलेक्ट कर सकते हैं, इस तरह से एनएसई। तो अभी आप देख सकते हैं कि एनएसई में थोड़ा सा भाव कम है तो मैं एनएसई सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है। अब कितने शेयर खरीदने हैं, मान लो कि मुझे 50 शेयर खरीदने हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको जो है वो क्वांटिटी डालनी है कि कितने शेयर आपने खरीदने हैं, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट चीज़ जो Holding के लिए जो शेयर खरीदने हैं वो आते हैं इसमें। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है जो पॉइंट नंबर दो है जो आपको ध्यान रखना है। इंट्राडे वाला नहीं खरीदना है। अगर आपने इंट्राडे में बाय कर लिया तो वो आज ही, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इंट्राडे में मतलब आज ही बाय होगा और आज ही सेल हो जाएगा, अपने आप सेल हो जाएगा अगर आप उसे नहीं बेचेंगे तो। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि आपको इसमें नहीं सेलेक्ट करना है, लॉन्ग टर्म सेलेक्ट करना है। तो ये मैं लॉन्ग टर्म पे मैं क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी है। यहाँ पे ये रेगुलर और यहाँ पे ये लॉन्ग टर्म, ये दो चीज़ें हो गई। अब तीसरा भी ऑर्डर प्लेस करने के लिए इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, एक होता है मार्केट ऑर्डर। मार्केट ऑर्डर का मतलब है कि आप अपना भाव नहीं बताते हैं, उस समय एनएसई में जो भी भाव चल रहा होगा उसके आसपास, अभी जैसे तीन सौ पच्चीस जीरो पाँच चल रहा है, तीन सौ पच्चीस पॉइंट। हो सकता है आप खरीदें तो आपको हो सकता है तीन सौ पच्चीस पर ही मिल जाए, या हो सकता है तीन सौ पच्चीस दशमलव एक पे मिले। हम्म? तो उसके आसपास का जो भी भाव होगा उस भाव में आपको इमीडिएटली, इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको इमीडिएटली जो है वो शेयर मिलते हैं, आपके शेयर में कोई भी डिले नहीं होता है, ठीक है। अगर आपको आपके भाव पे चाहिए, मैं बोलूँ कि नहीं मुझे तीन सौ पच्चीस के भाव पे चाहिए, तो मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे लिमिट को सेलेक्ट करता हूँ इस तरीके से। अब देखिए यहाँ से ब्लू हट गया, यहाँ पे ब्लू आ गया, और यहाँ पे मैं अपना भाव डालता हूँ कि भाई जब भी भाव गिर के तीन सौ पच्चीस रुपये पे आ जाए तब मुझे ये शेयर खरीदने हैं। लेकिन अगर ये भाव नहीं आया तो मेरे शेयर नहीं खरीदे जाएंगे, ध्यान रखना। जैसे मैंने इसमें बताया था कि इसमें इमीडिएट बाय हो जाता है, इसमें इमीडिएट बाय हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, गारंटी नहीं है। अगर प्राइस गिर के ये आएगा तो आपको ये यहाँ से ये प्राइस गिर के आएगा तो ये आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये, ये आपकी क्वांटिटी लिमिट में आपने अपना भाव लगाया है, मार्केट में आपका भाव नहीं होता है, जो मार्केट में चल रहा होता है वो मिल जाता है, ठीक है। अब ऑर्डर प्लेस करने के लिए स्वाइप टू बाय जो है इसको हम राइट में खींच लेंगे। उससे पहले मैं एक चीज़ और आपको बताऊंगा कि ये जो है ये रिफ्रेश वाला जो बटन है इसको एक बार आप दबा के और यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे कि ये खरीदने के लिए आपको कितना पैसा लग रहा है। ये पचास क्वांटिटी इंटू ये प्राइस जो है वो खरीदने में आपको इतना पैसा लगेगा और उसका खर्चा कितना आएगा वो आप देख सकते हैं ये, ठीक है। तो ये बाय करते समय खर्चा है, जब आप सेल करने जाएंगे तो भी ऐसे ही खर्चा आता है। और उसके अलावा एक और एडिशनल खर्चा होता है जिसे हम बोलते हैं डीपी चार्जेस, तो वो भी आप उसका मैंने वीडियो बनाया है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वो भी देख सकते हैं, ठीक है। तो अभी मैं इसको बाय करने के लिए मैं यहाँ से ये स्वाइप कर देता हूँ, ठीक है। अब ये पेटीएम में ये बोल रहा है कि, कि पेटीएम थोड़ा सा जो है वो एक क्या, क्या सर्वेलेंस मेजर में चल रहा है। ये आपको और कोई दूसरा शेयर खरीदेंगे तो नहीं आएगा। जो लोग जो शेयर थोड़े रिस्की हो जाते हैं उनमें ये हमको एक वार्निंग मैसेज देता है, तो जो कि हमको सिर्फ पढ़ के और उसको हमको ओके करना है और कुछ नहीं है। तो अभी ये बोल रहा है कि प्राइस जो है वो तीन सौ पच्चीस का ये लोअर सर्किट लग गया है, तो अभी हमको लोअर सर्किट पे ही ख़रीदना पड़ेगा, तो हम इसे पॉइंट ज़ीरो फाइव कर देते हैं क्योंकि अभी ये आप पेटीएम का शेयर जो है वो लोअर सर्किट पे लग गया है। ये हमने प्राइस डाल दिया और ये हमने लिमिट में रखा। अब ये इमीडिएटली ख़रीदा जाएगा क्योंकि हमको ये लोअर सर्किट लग गया और हम वही प्राइस डाल रहे हैं जो अभी मार्केट में चल रहा है। तो जैसे ही मैं ऑर्डर प्लेस करूँगा ये इमीडिएटली खरीदा जाएगा। तो मैं इसकी क्वांटिटी बढ़ा के मुझे एक्चुअली सौ लेने हैं, तो मैं सौ क्वांटिटी कर देता हूँ और स्वाइप टू बाय कर देता हूँ। ये मैसेज आया, मैंने प्रोसीड पे क्लिक किया और देखिए इमीडिएटली आपका ऑर्डर कंप्लीट हो गया क्योंकि ये लोअर सर्किट पे चल रहा है। लोअर सर्किट का मतलब क्या होता है, देखिए मैं इसको खींच के ऊपर लेके जाता हूँ यहाँ से, तो लोअर सर्किट का मतलब होता है कि कोई भी बायर नहीं है, हमने ख़रीदा लेकिन और कोई ख़रीदने वाला नहीं है, बेचने वाले बहुत लोग हैं और इसमें इस प्राइस पे बेचने वाले अभी बहुत सारे लोग हैं। ठीक है, तो इस तरीके से अब आप देखेंगे तो आज मैंने जो है सुबह भी सौ क्वांटिटी खरीदी थी। आप यहाँ पे ये देख सकते हैं कि आपका ये सौ क्वांटिटी का ऑर्डर कंप्लीट हो गया है तीन सौ पच्चीस पॉइंट पाँच पे। मैं आप देखेंगे तो, तो मैंने मॉर्निंग में भी आज यहाँ पे सौ क्वांटिटी मैंने ख़रीदी थी। अगर आपको यहाँ पे कहीं दिख जाता है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, नहीं ये तो कैंसिल किया है, ये भी कैंसिल किया है। ख़रीदा था कि नहीं ख़रीदा था आज सुबह? शायद नहीं ख़रीदा है। चलो कोई बात नहीं, हम जो है वो सीधा अपने पोर्टफोलियो में जाके चेक कर लेते हैं। तो पोर्टफोलियो में अगर हम यहाँ नीचे जाएंगे तो हमको, सॉरी ये होल्डिंग्स में नहीं, यहाँ पोजीशन में हम जाएंगे तो हमको यहाँ पे जो है पेटीएम ऊपर या नीचे कहीं दिख जाएगा। हाँ, तो सौ ही क्वांटिटी है, मतलब सुबह मैंने नहीं खरीदा था, दो बार ऑर्डर लगाए थे लेकिन मैंने कैंसिल कर दिया था क्योंकि मुझे लग रहा था कि प्राइस फिर लोअर सर्किट पर आ सकता है। तो ये सौ क्वांटिटी मैंने ख़रीद ली है और ये आज आपको यहाँ पे जो है पोजीशंस में दिख रहा है, कल ये आपके होल्डिंग में आ जाएगा और उसे फिर आप जितना समय चाहें आप रख सकते हैं। जब भी इसको बेचने का समय होगा तो इम्पोर्टेंट चीज़ है, एक स्पेसिफिक स्टेप होता है जो सी डी एस एल में आपको ओ टी पी के थ्रू अप्रूवल करना होता है। उसका भी मैंने एक जो है वो वीडियो बनाया हुआ है हाँ, इसके सेलिंग का कि होल्डिंग वाले शेयर कैसे सेल करते हैं, वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो वहाँ से आप इसको सेल कैसे करना है, जब भी करना चाहें तो वो कैसे करना है वो आप देख सकते हैं। तो ये सिंपल सा तरीका है आपके होल्डिंग के शेयर बाय करने का। That is it. Thank you very much. Have a good day. Bye bye.